हेलो एंड वेलकम तो आल अफ यू ऑन जी एवाई प्यू सर यूटूब चैनल देट इस दा वनिश्टॉप सेंटर अफ जी एजी के जी एस एंड करेंट अफेर न्यूज तो दोस्तों आप लोग सोच रहे हूंगे की कि प्यूर्शाथ जो है आज 6 बजे क्लास को ले रहे हैं एक्चुली में मेरा फ्रेंड है दोस्त है भाई है जो भी कहलो बहुत करीबी आप हमेशा मेरे फोटोस में उसको देखते होंगे राहूल को इसके फादर कलेक्स पैर कर गए और वो भी बहुत यंग एज की है फादर बिक की भी ज्यादा एज नहीं थी और एफी जो चल रहा है इस समय महामारी जो फैली हुई है उसमें तो मैं अभी बस सीधे जो है वहां से चला रहा हूं अंतिम संस्कार से और तो मैंने कहा कि अब राद भर तो जागा हूं सोया नहीं हूं तो मैंने कहा कि अब आप उठा ही हूं तो आपकी क्लास ले करके फिर सो जाओंगा तो आज हो सकता है बाकी सारी क्लास दिन की नहीं होंगी लेकिन शाम की सारी क्लासे होंगी गुरु मंत्र बैच गुरु दक्षणा बैच और बैच 200 ठीक है चले शुरू करते हैं दोस्तों अपनी जो है ताबर तोड़ क्लास को कि पीडिएफ आपको टेलिग्राम पर मिल जाते हैं ताबर तोड़ तरीके से ओके बात समझ में आ रही है चलिए मैं आप लोगों को लिंक भी दे देता हूं सारे बैच्चेस का अपने कि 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 अग्याओ कि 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 तो इसमें आप लोग को एप फेपी आप लोग को दोस्तों जहें क्लासेज मिल जाएंगी और वेबसाइट पर भी मिल जाएंगी मेरा गुरू मंत्र बैच दोस्तों लॉच्च हो चुका है जिसमें मैं आप लोग को दोस्तों बैंकिंग अवेर्नेस पढ़ाऊंगा कि पूरी तरीके से पाहिए डी मिलसुस्तो हमेश चार बजे चीप्टर वाइस वह चैप्टर पहले जिनकी एगजाम नेस्हां में आने की चांस्य हैं अपडेटेट चीज़े जो कि पिछल जो इम चंजर वैच एक साल पुराना हो गया करीब एक साल के देर सल पुराना हो गया तो अप्डेटेटेद चीज़े जो चीज़े चेंज हुई है वो इसमें cover हो जाएगी छे बजे बैंकिंग करेंट अफेर की class होगी जो की तो आपके पियो तक और एसबेई क्लरक तक चलेगी प्रॉपर टाइम है जनवरी तक का तो हम लोग इसमें जो है पूरे दो महीने में बैंकिंग के कांसेट भी पढ़ लेंगे और बैंकिंग करेंट अफेर भी बैंकिंग करेंट अफेर की क्लास यह बैच था लेकिन मैंने बोनस में आगे जो पांस तारीक को अप लोग पेपर है मैंठ वैसे गुरु मंत बैच हो दोनों दोस्तों हर बैंक की एक्जाम वाले कर सकते था बैंकिंग अवेलिस आफियाज कि त्यूरिक करने वाले एस्बी आई के त्युक्र करने वाले सब लोग की एकलर की या इंटर्यन प्रम जैसे अभी तीन बैच आपके चलने सर तो उसके लिए सॉलूशन है कि बैंकिंग महापैक सब्सक्रिप्शन है एक साल का जिसमें 999 रुपीज आपको जो है लगेंगे और आपको सारे बैचिस एड हो जाएंगे 12 मन्त में जितने भी 10-20 बैच जो भी बनेंगे वो सब आपको एड हो जाएंगे ठीक है रूचिण ना बैच जिसमें रर्वी में किर्तिमान रचा आईबी पेस कलर्क में हाइच अब दोस्तों आई भी प्यस पीयों में भी हाइच अटेंट होंगे आपके बस आप गुरू दश्चिना लगां इसको करके जाईएगा उसको करके जाएग पर देख सकते हैं लेपटॉप पर देख सकते हैं वन एक्स टू एक्स त्री एक्स के स्पीड पर और भी पियो के बैचेज और मॉक चल रहा है कल गूगल मीट पर खतरनाक मॉक होता रहा गया बारा साड़े-बारा बजे तक कल आपकी कैपसुल की क्लास नहीं हो पाई मॉक के चक्कर में गूगल मीट पर सारे बच्चे एक साथ जुड़ गयते वीडियो के थ्रू बड़ा मज़ा आया था ठीक है वैसे आज यह क्लास नहीं हो पाएगी क्योंकि आज मैं सो जाओंगा इस क्लास के बाद क्योंकि मैं अभी जश्ट आ रहा हूं महाश्रमसान से और मैं आप लोगी सोचा मैंने आप क्लास कर दूँ अब आया ही हूं तो और इसके बाद जो है वह हो जाएगा ठीक है क्लियर है बात समझ में आ रही है चलिए वैरी गुड तो गेम चेंजर बैच है दोस्तों जिसमें आपको यूटूब पर सारी क्लासेज है कैप्सूल क्लास है उसके बाद दोस्तों बेच्ट टूहंडेड यह सारी चीजे जो है सब्टेंबर मंथली है वीकली है सारी चीजे आप लोग के लिए यहां पर यूटूब पर लेबल है और आप लोग प्लेलिस से देख डाली है सबसे मज़ेदार आपके लिए हो जाएगा दोस्तों यहां पर महित्रा की परशानी बढ़ती ही जा रही है बढ़ती ही जा रही है बढ़ती ही जा रही है आए देखते हैं आगे की निउस थोड़ा जुन करके इसराइल की ट्रूप से जानी इसराइल की जो आर्मी है टैंक के साथ ग्राउंड पर पहुंच गई है गाजा में दोस्तो और उसने जो है गाजा में प्रवेश कर दिया है युद्ध जो है पूरे जो हमास के खात में तक चलेगा कतर ने दोस्तों हमारे आठ फॉर्मर नेवी ऑफिसरों को को डेथ पेनाल्टी दिये किस ने दिये कतर ने दिये हैं कि को के तो दोस्तों इंडिया सेज इस डीपली सॉक्ड एक्स्प्लोरिंग लीगल ऑक्शन तो कतर यह जो है काम कर रहा है इसको भी आप लोग डिटेल में पढ़िएगा मैं वाट्सप चैनल पर इसकी होता था exercise कतर की capital दोहा है कतर के लुसेल स्टेडियम में फीफा वर्ड कप हुआ था जिसे अर्जेंटीना ने जीता था तीसरी बार 78 में पहली बार 86 में दूसरी बार और तीसरी बार अभी जीता था फ्रांस को हराया था लियान मेसी की captaincy में दोस्तों रत प्रहरी जो है न सद्रकारी employee का अप लुग जो है अपने प्रचार के लिए यूज कर रहे हैं तो विक्सित भारत संकल प्यात्रा में रत प्रहरी नाम रखा गया था जो सिविल सर्वेंट्स है आए सदिकारी है उनका नाम तो दोस्तों अब जो है उनका नाम जो है बदल दिया जाएगा उन यात्रा जो है बिर्सा मुंडा जी के बड़े पर जन जाती गौरो दिवस के दिन जो है यह शुरू की जाएगी जारखंड के खुंटी से दोस्तों education and communication once देखो जारखंड के खुंटी से ट्राइबल अफेर मिनिस्टर बिर्सा मुरे क्या नाम इनका अर्जुन मुंडा जी सांसद भी है ओके तो यह जो है दोस्तों इसके बारे में भी आप लोग थोड़ा पढ़िएगा दोस्तों काबूल में अफगान गल्स की एजूकेशन अफगान एक्टिविष्ट जो है दोस्तों था उसके डिटेंशन से उसको रिलीज कर दिया गया है एन अफगान एक्टिविष्ट वोग केंपेंड फॉर्ल्स एक्सेस्टो एड्यूकेशन वस रिलीज़ फ्रॉम डिटेंशन ऑं थर्ज्डें मोर दें सेवन मंस आफ्टर ह कि वस अरेश्टेड बाइट तालिबान अथर्टीज इस फैमिली सेड मुतियुल्ला वेसा क्या नाम है मुतियुल्ला वेसा दा फाउंडर ऑफ द नॉन प्रॉफिट और अर्गनेजिशन पेंपाथ हैस ब्रदर अताउल्ला वेसा से अब आपको लग रहा होगा सरीय को पढ़ा रहे हैं अफगानिस्तान में जहां लड़कियों को पढ़ने की परमीसर नहीं बुक्स भी यहां पे हैं और सोलर पैनल भी लगा है और यहां पर यह वह सक्स हैं मतियुल्ला वेसा अब आपको लग रहा होगा सर यह तो फाल्तू की निउस है जो आप लोग सुब किया गया था एडुकेशन देखो क्योंकि यह बंदा अरिष्ट किया गया था क्या स sujet जैसे इस में नोबिलेट्प्राइज इरान की नर्गेस मुहमणी को कि और ना पर हेसा अमीनी जो 22ault के लड़की ड़क्येक्ष कर गई हिजाब पहनने की वजह से दोस्तो मॉरलिटी फाल्तू नहीं होती है क्योंकि मेरे पास फाल्तू टाइम है नहीं तमिलाडू ने दोस्तों जो है वो सस्टेनेबल वाटर वेस्ट एंड रिसोर्स मेनेजमेंट के लिए Smart Tech Project दोस्तों के लिए किस country के साथ collaborate किया है Tamil Nadu ने तो ये UK के साथ किया है Tamil Nadu ने UK के साथ दोस्तों क्या किया है यहाँ पे सहयोग किया है UK के साथ दोस्तों अभी हमारी 2 plus 2 वारता भी हुई है 2 plus 2 वारता किन दो ministers के बीच में होती है बताईएगा हर देश के साथ जब हम लोग defense डील करते हैं तो 2 plus 2 वारता करते हैं दोस्तों यह बस प्लांट के लिए यूपी गॉवर्मेंट जो है असोक लेलेंड के साथ टाइप कर रहे है दोस्तों customer service points बनाने के लिए वैसे customer service point दोस्तों यह तो आपकी SBI ने भी लांच किया था social security scheme को उसने आधार enabled भी किया था ओके clear है बात सबज में आ रही है महराश्चा ने दोस्तों जर्मनी के professional association football के साथ MOU sign किया है जारखन ने टीजी पील green energy के साथ टाइप किया है और ISB ने दोस्तों गोवा government के साथ टाइप किया clear है दोस्तों किस राज सरकार ने राज में रोजगार के उसरों को बढ़ावा देने के लिए आई स्टार्ट टैलेंट करनेक्ट पोर्टल लांच किया है राजस्थान ठीक है दोस्तों किस ने किया है राजस्थान आई से याद है आई mobile pay app भी आई से सी बैंक का है आई finance भी आई से सी बैंक का है भी account aggregator framework का यूज़ करके उसने शुरू किया है ठीक है ओके वेरी गुड बहुत बढ़िया शांदार जिंदाबाद जबर्दस्त राजस्थान में इंद्रा गांधी दोस्तों राश्टी सहरी जो है रोजगारी उजना भी चलती है राजस्थान में 53 डिश्टिक्स हो गए पचास हुए थे अभी तीन डिश्टिक और बढ़ गए बनर है जैपूर में वेदानता के मालिक अनी लगरवाल के नाम से स्टेडियम बन रहा है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टेडियम नमो स्टेडियम और मेलबॉन स्टेडियम के बाद केंद्री मंदल ने सेमी कंड़क्टर सप्लाइचें डवलप करने के भारत और किस देश के बीच में टाइप किया है तो यह दोस्तों भारत और जापान के बीच में हुआ है ठीक है यानि क्वाड देशों में देखा जाए तो क्वाड देशों में इंडिया ने जो है अमेरिका के बाद दोस्तों किसके साथ टाइप कर लिया जापान के साथ टाइप कर लिय किसके लिए सेमी कंड़क्टर को लेके मोधी जी बहुत पज्यसिव हैं अभी दोस्तों आपको बताना है कि सानंद गुजरात में टाटा सेमी कंड़क्टर प्लांट लगा रही है किस अमेरिकन कंपनी के साथ मिल करके अभी जब अमेरिका गह थे मोधी जी तो वहां पर उस कं Company से बात करीती सेमी कंडुक्टर प्लांट लगाने के लिए जापान के प्रधानमंत्री है फूमियों के सिदा ओके जापान के साथ भारत लूपेक्स मिसन चंद्रमा पर जाने का बना रहा है जापान आज तक चंद्रमा पर नहीं पहुंच पाया है पहुत सारे उसने मिसन किये जैसे हकुतो मिसन किया जिसमें यूवेई का रोवर रासीद नाम का भेजा वो भी क्रेश कर गया दोस्तों लूपेक्स भेजा मून स्नाइपर लूपेक्स अभी भेजेगा तो दोस्तों अभी तक सफल नहीं हो पाए केवल रश्या इंडिया दोस्तों आज तक चंद्रमा पर नहीं पहुँच पाएं इंडिया और तंजानिया ने पांच साल का रोड मैप जो है किया है डिफेंस के लिए तंजानिया के जानजी बार में आईटी मद्रास अपनी आफिस खोल ली और दुबई में आईटी दिल्ली खोल ली अभी परसोई कोश्चन एक्जाम में आया था तंजानिया की पहली महिला जो राश्पती है सामिया सुलू हसन उनको किस ने अवार्ड दिया है भारत की किस संस्था ने अवार्ड दिया है इंडिया सौधी अरभिया ने इलेक्ट्रिकल इंटरकनेक्श ज्यू करें इंडिया अउडियू आर्जिंटीना ने सोसल स्यक्योर्टी एग्रिमेंट के लिए अमेरिका और वुयत नाम ने सेमी कंदक्टर सप्लाई चेन के लिए इंडिया और आर्मेंया ने दोस्तों एमो बहुत तगड़ा इनाल्सिस था उससे जरूर देखें उसमें बहुत सारे मो यू थे बहुत सारे बैंकिंग करेंट अफेर्स थे जिससे हम लोग ने अंदाजा लगाए था कि अब की बार यह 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 पूछ सकता है निमलिकित में से किस देशने हाली में और यही का पढ़ना क्या है आपको इतने कैपसूल इतने पीडियाफ इतनी सारी चीजों में पढ़ना क्या है फोकस कहा करना बस यह पता चल जाता है तुम लोग का सेलेक्शन हो जाता है यह सटेम्ट हो जाते निमलिकित में से किस देश ने हाली में प्रेटन को बढ़ावा देने के भारतियों के लिए मफ्त वीजा की गोष्णा किया है तो यह दोस्तो श्री लंका में किया गया स्री लंका ने भारतियों को मुफ्त वीजा देने की गोष्णा की Esta तेर हैं शीलंका के साथ रामायर सर्कृट भी सुरू हुआ था ट्रेन यहीं पर दोस्तों फर्स्ट एलिवेटेड अभी वर्टिकल वो बना है क्या कहते हैं ब्रिज बना है रामेश्वरम में है ना रेलवेव ने बनाया है पंबंब बिरिज पंबंब ब्रिज शीलंका से ले ठीक है बात्सबज में आ रही है चलिए बहुत बढ़िया शांदार जिन्दाबाद जबर्दस्त कि को के कि आज साम को जो गुरुदक्षिणा बैच में मैं एक ऐसे आदमी को लेके आऊंगा जो तुम लोग को दोस्तों करेंट अफेर पढ़ाएगा बहुत तगड़ा आज शाम को गुरुदक्षिणा बैच में लेकि आऊंगा ठीक है उस आदमी का सौट नेम बस बता दे रहा हूं तुम लोग खुदी समझ जाओ के करेंट अफेर की कौन सी फैकल्टी आज गुरुदक्षिणा बैच में आ रही है सौट में उनको नमों कहते हैं बस इतना य बहुत ही फेमस वेक्ति हैं ठीक है ओके अब तक भारती प्रेटकों से ओनलाइन वीजा आवेदन के लिए 20 डॉलर का सुल्क लिया जाता था भाई टूरिस्ट और इंडियन जाएंगे तभी उनको फायदा होगा शीलंका की लेजिसलेटिव कैप्तल स्री जैवर्ध ने इंडिया वाले में चिलंका के साथ हुए ठीक है बात बात समझ में आ रही है क्लियर है प्रवाइब अगे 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 तो दोस्तों मैं उनका एक वीडियो देख रहा था कल कल वो किसी स्पोर्ट्स फंक्शन में था थर्टी सेवंध नेशनल गेम के उद्गाटन शमारों में बोल रहे थे तो उन्होंने बोला मैं आपको बताता हूं तीस दिनों में म क्या क्या करा तो आज साम को मैं उस वीडियो को चला दूँगा अपने बचों को बता दूगा मुझे 5 मिनट अ मैं अच्छी बात है जैसे मैं रैपीड फैर बेश टुएंट करा रहा हूं वैसे ये बंदा भी करा रहा यार यह बंदे इसको जो है की काम पे लगा देंगे पांच दस मिनट बोलेगा बंदा अपना काम हो जाएगा एडिटेक प्लेटफॉर्म हेन्री हरविन एजुकेशन के ब्रैंड अमेजर के रूप में किसे पॉइंट किया है तो दोस्तों जो है यह चेतन भगत को पॉइंट किया गया चेतन भगत की दोस्तों बहुत सारी बुक थ्री मिश्टेक्स ऑफ माई लाइप पे जो है काई पोच्छे बनी थी तो बहुत सारी मुवी थ्री इडियाट और काई पोच्छे बहुत सारी मुवी एक सलमान खान की भी मुवी बनी थी कि कॉल सेंटर वाला वन नायट एक कॉल सेंटर तो बहुत सारी मुवी चेतन भगत के उपर बुक पर बन चुकी है ठीक है तो एंडरी हारवीन के चेतन घट भगत क्या बन गए हैं ब्रेंड अमबेजडर बन गए चेतन भगत एक अकसर एक वर्ड यूज करते हैं जैसे कि दोगलापन्व यूज करते हैं अशनीर ग्रोवर और यह यूज करते हैं आउकात तो आपको कि सर यह सब गाली गलोज क्यों करें सुबह सुबह यह कुश्चन अभी पूछा गया है इसी वीक कि दोगलापन किसकी बुक है तो मैं जो है गाली गलोज नहीं कर रहा हूं बलकि उसको उन्होंने कॉपीराइट करा लिया है ठीक है तो दोस्तों यह बोलते हैं आउकात क्या बोलते हैं कि अपनी आउकात से ऊपर सोचना सुरू करो सफल हो जाओगे जिन्दगी में सफल होना है तो एक काम करो अपनी आउकात से ऊपर सोचो हम लोग अंडर इस्टिमेट के सिकार हैं मिडिल क्लास लोग इंडियन लोग हम जो कर सकते हैं उससे नीचा सो कुछते हैं काउन रिस्क ले काउन फालतू में पंचायद जेले काउन इतना परपंच करे आउकात से ऊपर सोचो ठीक है अगर मोदी जी आउकात से ऊपर नहीं सोचते तो मुखमंत्री बनके रह जाते अब मुखमंत्री भी ना बनते महें सिंग धोनी लेज के ब्रेंड अमबेजडर बने हैं और दोस्तों यह जो है जियो मार्ट के भी ब्रेंड अमबेजडर बने हैं महें सिंग धोनी नीरत चोपड़ा लॉरियस के अमबेजडर बने हैं इसके पहले यूरा सिंग बन चुके हैं लॉरियस बहुत बड़ा स्प General Hospital Services के Director of General के रूप में, Director of General Hospital Services Armed Force के रूप में दोस्तों किसे पॉइंट किया गया है, तो यह साधना सकसेना नायर को पॉइंट किया गया है, साधना सकसेना नायर, विवेक राम चौधरी जी है, विवेक राम चौधरी जी दोस्तों, ठीक है, पहली महिला है दोस्तों जो की GHS की डिरेक्टर बनी है क्या बात है बहुत बढ़िया कर दोस्तों यह तो हो गया इलेक्शन कमीशन की नेशनल आइकन राजकुमार राव बने है एच पी इंडिया के दोस्तों वाइस प्रेसिडेंट और एमडी बनी है एपसिता दास गुपता आई यार सीटिसी के हेड बने है संजे कुमार जैन और हुडको के हेड बने है संजे कुल स्विष्ठा और दोस्तों हाली में चुनाव आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकन नियुक्त किया है तो राजकुमार राव को नियुक्त किया राजकुमार राव वैसे भी नियूटन वाली मूवी देखो गे तो लगेगा कि इलेक्शन कमीशन को इसी आदमी को बनाना चाहिए और होगी इस आदमी को UPSC bank SSC railway की competition की तयारी करने वालों का brand ambassador बना देना चाहिए ठीक है तो दोस्तों यह है राजकुमार राओ ठीक है तो दोस्तों यहां पर यह जिस व्यक्ति से हाथ मिला रहे हैं इनका नाम है राजिव कुमार वू इस दर राजिव कुमार राजिव कुमा पांच राजियों में दोस्तों विधान सभा चुनाव होने वाले हैं याद रखिएगा ओके जिसके लिए electoral bond launch हुआ electoral bond कब launch होता है जो एक participatory note के रूप में होता यह question इसी मन्त पूछा गया था Electrical Bond SBI launch करती है थीक है स्बीआई एश्यू करती है एक से दस तारिक हर quarter के first से 10 तारिक जैसे January की एक से दस तारिक ऑप्रेल की एक से दस तारिक जुलाई की एक से दस तारिक और October की एक से दस तारिक में यह इस्व किये जाते हैं जो इकशु को गोहते हैं उसे बॉन्ड वो बॉन्ड को इनकैश करने का टाइम 15 दिनों का होता है पिपुल्स आफ रिप्रेजेंटेशन एक्ट पी आराई एक्ट के तहट जिनको लाश्ट पोल में लाश्ट इलेक्शन में 1 परसेंट वोट मिला है कि एवल वही पॉलिटिकल पाइटी इलेक्टोरल बॉन्ड चुनावी बॉन्ड के थूँ चंदा ले सकती है दोस्तों अभी कोश्चन आया था कि कितने 2000 के नोट जो चेंज किये जा रहे हैं उसमें म पूछा था दोस्तों एक क्वेश्चन और आपके मेरे दिमाग में आया है इलेक्टोरल बॉन्ड में आप कितने रुपए जमा कर सकते हैं चंदे के रूप में कितने दे सकते हैं मिनीमम और मैक्सिमम और कैश के थूरू कितने रुपए आप जो है दे सकते हैं अगर माले इ बोटर्श डे मनाते हैं और इसी दिन हम लोग हिमाचल प्रदेश डे भी मनाते हैं 24 जनवरी को हम लोग गल नेशनल गल चाइल डे भी मनाते हैं हेड़कॉर्टर है नई दिल्ली पहले मुखे चुनावायुक सुकुमार सेन थे पहली महिला चीफ इलेक्षन कमिशनर वियस रा अरुड़ गोयल है छे साल का टेनियोर होता है 65 साल की अवधी होती है यानि दो इलेक्षन तो यह बंदा कराएगा छे साल की अवधी है तो है न है ओके दोस्तों अभी टीन सेशन का निधन हुआ टीन शेशन नहीं टीन सेशन के अभी बुक आई निधन हुआ कोई गिल थे सोले लिए लिख यह एंज नाम तक एक प्यूस ata यह करेडिके कि लिख इन को इनको याद रखिए गएगा एक गिलेक्षन को जोकलाल साब फिलिप्इन्स में इस समय ठीक है ओके निमलकीद मेंजे किस ने हाल ही में स्वदेश निर्मित विक्रम वन राकेट का नावरड किया तो विक्रम नाम से जो है दोस्तो जो राकेट है वो सकाईरूट एरोकेश है स्पेस इस है दरबाद की डिकंपनी कहां कि है गैदराबाद की कंपनी है स्काइरूट एरोस्पेस के और दोस्तों इसे भारत नागा डाका और पवन चंदाना ने मिलके 2018 में सुरू किया था मिशन प्रारंब के तहत इन्होंने भारत का पहला जो प्राइवेट रॉकेट बेजा था वह विक्रम एस ही था इनका जो पहला रॉकेट था वह विक्रम एस था भारत का पहला प्राइवेट रॉकेट किस ने लॉंच किया इसी कंपनी ने लॉंच किया था यह विक्रम नाम से क्यों करते हैं क्योंकि विक्रम सारा भाई ही भारत के स्पेस साइन्स के जनक कहे जाते यह दोनों इस से प्राइवैट कंपणी है पूर्ग को कौन देता है अप्रूवल दोस्तों यहाँ पर देखें लो एर्थ आर्बिट बालबार दे रहा है तो यह दे है लिए नियो नियो जीतों सब का genova full form आपको पता होंना चाहिए कहीं जीए का फॉल फॉर पूछछी रहा है कहीं नियों का फॉल फॉर फॉर पूछ ले रहा है तो आपको बताना है कि इसका defended फॉल फॉरॉं क्या है या भी किस्वाब अपकी कुश्व ना दहले कि किस exam में आया था ये आइभीपेस क्लर्क में आया था निएओ का full form आया था ना कियो दोस्तों वहां दा वीमें सिंगल टाइट अबुध अभी मास्टर्स इन यूए इ सहीं अभब अमिरात में अभुध अभी मास्टर्स में महिला एकल का किताब किसने जीता है महिला एकल का खिताब किसने जीता है फटा फट बताईएगा तो देश दोस्तों यहां पर जवाब आ रहा है इनि-स-PACE बिलकुल सउधी जवाब है इनि-स-PACE जो हैदराबाद की अरे एहमदाबाद में है और पवन गोइन का उसके हेड है इन स्पेस का फिल्फर्म भी बता दो तुम लोग वही सारे इस पेस लॉंचिंग को एप्रूवल देता है ठीक है अथ्राइजेशन करता है उन्नती हुड़ा को दोस्तों जो है यहां पे अबुधाबी माश्टर म अशियन पेरा गेम्स में पुरुषों की हाई जंप में टी 47 में किसने गोल्ड मेडल जीता है और रिकॉर्ड बनाया है तो यह निशाद कुमार में बनाया है दोस्तों कल मैंने आप लोग को बताया था कि सुमित अंतिल ने भी जैवलीन थ्रो में जीता और वर्ड रिकॉर में बनाया तो दोनों ने रिकॉर्ड बनाया अपने अपने केटेगरी में और गोल्ड भी जीता तो दोस्तों जहां पे गेम्स खतम होते हैं वहीं पैरा गेम्स शुरू होते हैं उपके बात समझ में आ रही हैं चलिए बहुत बढ़ें दोस्तों एशिन पैरा गेम्स में हाई जम्प में टी 63 में गोल्ड किसने जीता टुटी 63 में जीता है शैलेश कुमार ने जीता है जीता है ओके क्लियर है याद रहेगा देखें यहां पे समीना ने और मोनिका ने यहां पे बताया है very good क्या बताया है भाईया इंडियन नेशनल इस्पेस प्रमोशन एन ऑथोराइजेशन सेंटर इन इस्पेस इसका full form है very good प्रणव सूर्मा ने एशियन पैरा गेम्स में गोल्ड मेडल जीता है वह किस खेल से संबंदित है तो दोस्तों वह club throw से संबंदित है किस से संबंदित है club throw से संबंदित है ठीक है clear है बातसबज में आ रही है चलिए कि वेरी गुड है कि इंडिया स्वेप्ट आल थ्री मेडल्स इन दॉमेन्स लब थ्रो प्रणव सूरुमा कि होंगजाओं में दोस्तों ये एशियन गेम हो रहा है जहां पे आपका 19 एशियन गेम हुआ ता जिसका स्पॉंसर अमुल था जिसमें की भारत ने 107 मेडल जीते थे 28 गोल्ड 38 सिल्वर और 41 दोस्तों ब्रॉंज जीते थे एक लियर पहली बार सौ का आकड़ा पार किया था इशियन गेम्स में इंडिया और लाइफ में जो है दूसरी बार सौ का आकड़ा पार किया था तो पह अब आपको पता है कि डालेट कुश्चन्स नहीं आते हैं पूछ लेगा पिछली बार सौ से ज्यादा मेडल भारत ने किस गेम में जीते थे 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 वर्ल्ड पोलियो डे हर साल 24 अक्टूबर को मना जाता है वर्ल्ड पोलियो डे की थीम क्या है यह है दोस्तों अ हेल्दियर फ्यूचर फॉर मदर एंड चिल्डरिन ठीक है ओके कि स्टॉप पोलियो वैक्सिनेट एंड पोलियो नाव कि भारत में पोलियो का आखरी मामला 2011 में आया था 13 जनवरी को पोलियो मुक्त भारत ने के 12 साल पूरे हो गए है 2002 में डबलू एक्चो ने यूरोपियन छेत्र को पोलियो मुक्त खोशित किया था तब से दोस्तों जो है यह हर साल 24 अक्टूबर को यह दिन मनाया जाता है यूनाइटे नेशन डिसार्मामेंट वीक दोस्तों यह हर सब्ता किस तिती से किस तिती तक मनाया जाता है वह 24 से 30 अक्टूबर मनाया जाता है तो कि 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइट नेशन आया था और निरस्त्री करण के लिए ही दोस्तों आया था ताकि युद्ध समाप्त हो और आगे से कभी भी युद्ध नहों ठीक है बात समझ में आ रही है प्रणाम सर मैंने बॉब एक्विजीशन ऑफिसर एक्जाम में चैनित हो गया हूं आपकी कृपा से सब्सक्राइब कुछ मांग दर्शन करने का पतास करें और इंटर्व्यू के लिए भी मांग प्रसस्त करें बिल्कुल आप मुझसे जो है कांटेक्ट करिए मेरा नंबर है 829-287-812 वाट्सअप कर दीजिए जो भी आपको जो है हेल्प चाहिए मुझसे आप लोग लीजिए क्या यार मैं तो भी दो को और भी प्योंगे बच्चों को बैट के घंटो जो है गूगल मीट पे बैट के बात करता हूं कल तो बारा साड़े-बारा बज चल ले जैसे मैं एक बच्चे से गूगल मीट पर फूछ रहा हूं बाकी बच्चे सुन रहे हैं तो उनको समझ मेरा अच्छा यहां से यह कोशन पूछा जा सकता है तो मुझसे भी आसा कोशन पूछा जा सकता है तो सीवी सब की मंगाता हूं सबके बार डाटा सके स्थित्थी में हूँ मैं कि खेर ग्लोबल मीडिया ने इन्फॉर्मेशन लिटरेसी वीग चौभीस 31 अक्टूबर तक मनाया जाता है दोस्तों अभी जो यह 31 अक्टूबर है ना इस दिन नेशनल यूणिटी डे मनाय जाता है जिस दिन सदार पटेल का बड़े होता है उस वीक में दोस्तों सेंट्रल विजिलेंस अवेर्नेस वीक मनाया जाता है जो कि पिछले साल 31 अक्टूबर से लेके और दोस्तों जो है छे नवंबर तक मनाया गया था और ये दोनों questions आपके exam में पूछे गए थे ये दोनों questions जो है exam में पूछे गए थे आज इंटर्व्यू की class नहीं होगी अब क्यों नहीं होगी ये बार-बार तो नहीं बताऊंगा लेकिन श्टार्टिंग के आप वीडीयो देखोगे तो आपको खुदी पता चल जाएगा कि क्यों नहीं होगी आज क्लास ठीक है शाम वाली सारी क्लासेज होंगी अभी वाली नहीं होंगी इसके लिए स्टार्टिंग वीडियो देखिए बार बार बताना अच्छा नहीं लगता ना बस इतना समझ लो कि अभी रात भर का जागा हूं और डारेक्ट आया हूं बाहर से और तुम लोग को पढ़ा के फिर सो जाओंगा ठीक है दोस्तों और बी आई के एस्पेक्ट में क्या बाते सही है और बी आई है अच्छा देख डिसाइडेट टू एक्स्टेंड दॉप्रॉंट करेक्टिव एक्षन फ्रेमवर्क टू ओल डिपॉसित टेकिंग गॉर्मेंट नबी अपसी और नबी अपसी इन मिडिल अपर एंट टॉप लेयर एक्स्क्लूडिंग बेस लेयर विट इफेक्ट लिए तूबर 2024 तो दोस्तों ये बलकुल सही है पीसीय का जो डेट है वो बढ़ा दिया गया है पीजिय अ की डेट अक्षेंड कर दी गई है यहां पे उक्सेंट कोशन आईगा और यहां पे उक्षाम में कोशन आइगा उके सबज में आ रही है यह सारे लेयर्स के बारे में पढ़ लो यह सब चीज आज मैं शाम को पढ़ाऊंगा तुम लोगों को ठीक है जिसमें मैं उन पॉब्लिक की जो पॉब्लिक सेक्टर की जो कंपनियां है नबी एपसी जो गौर्मेंट वाली है उन इन बी एपसीज के बारे में भी बताऊंगा जिनको की पीसीए में डाला गया है और पीसीए क्या होता है इसके बारे में भी गुद्रशणा बैच में बात होगी आज कर तीक है कि और गुरुमंत्र बैच में आज मेरे जो चैप्टर शुरू कर रहा हूं SBI कर चैप्टर शुरू करूंगा वो RBI एक एक चैप्टर करके पढ़ाऊंगा बैंकिंग एवनेश शार बज़े और छे बज़े पढ़ाऊंगा बैंकिंग करेंट अफेर इस तरीके से दो-दो प्रॉसेस अफ एडिंग और कश्टमर कुष्टर मोंबाइल है यह भी सही है ऐसे एक से टहर और भी कोई चीज आती है इस एक से के सटेर्ट के पर्सनल नोर रिटेर्ल लोन कंशनमार्या साफप सकते हैं किस जाती है सब्सक्राइब करेडिट तो दोस्तों यह भी बहुत इंपॉइंट है कि मार्च तक में जो भारत की जो सबसे बड़ा कंपोनेंट रहा है लोन का वह रहा है पर्सनल लोन और रीटेल लोन परस्नल लोन से सबसे ज्यादा लोन बाते गये हैं जिसमें 32.1 परसेंट की आउट्स्टेंडिंग क्रेडिट देखी गई है इसके अलावा मॉनिटी पॉलसी में 5.4 परसेंट इंफलेशन फोरकास्ट है 6.5% repo rate है 4.5% CRR है incremental CRR 10% बढ़ाया गया था वापस से खतम कर दिया गया SLR 18% है 6.75% bank rate और MSF rate है 6.25% HDF rate है 3.35% reverse repo rate है और GDP forecast है 6.5% ठीक है और जिन urban cooperative bank को ने अपने PSL target और सब target पूरे कर लिये हैं उनके जो bullet repayment की gold loan की जो limit है उसे double कर दिया गया है दो लाख से 4 लाख रुपे कर दिया गया है ठीक है बात सबज में आ रही है ओके तो दोस्तो सारे points यहां पर सही है सारे points जो है यहां पर सही है तो दोस्तों यह बहुत important है कि इसे date को 24 तक के लिए बढ़ा दिया गया है जितनी सरकारी NBFC हैं उनकी जो PCA की जो date है दोस्तों उसको एक October 2024 तक के लिए बढ़ा दिया गया है ठीक है ओके यानि यह एक October 2024 से लागू होंगी एक October 2024 से लागू होगी बात समझ में आ रही है उन तीन कंपनियों के नाम क्या है दोस्तों या उन चार कंपनियों के नाम Power Finance Corporation, Rural Electrification Company, Indian Railway Finance Company और IFCI यही चार आपकी सरकारी सरकारी NBFC हैं सरकारी NBFC जिन पर PCA लगाया जा सकता है लेकिन इनको महलत दे दी गई इनको महलत दे दी गई ठीक है बात समझ में आ रही है कि पांच क्रोण रुपे का जुर्माना इन दोस्तों लगाया गया यह सबैंक पेना किस्पर लगा गया था जिसने international transaction से मना कर दिया कि अवह international transaction कि में कराएंगे ही नहीं डेबिट काड़ों के डिट काड़ पर तो दोस्तों पर्सनल लोन जो है वह 32.1 परसेंट है टोटल लोन का सर्विसेस का है 28.4 परसेंट इंडस्ट्री का है 26.2 परसेंट और अग्रिकल्चर का है दोस्तों 13.3 परसेंट उके बात समझ में आ रही है चले बहुत बढ़िया करें तो दोस्तों यहां पर देखो सबसे कम लोन कहां दे रहे है क्रिश identify यही तो देश की दरक्खिशी तो नहीं हो रही क्रिशी में आप सबसेक्म लोन दे रहे है're क्रिशी में सबसे ज़्यादा चे क्रिशी प्रधान देश है उसी के लिए 1969 से लेकर आज तक सारे काम चल लाए है हार आरबी के जन्म पीएसल का जन्म लीड बैंक का जन्म बैंकों के निस्टलाइजेशन स्मॉल बैंक सब अग्रिकल्चर को लोन देने के लिए दोस्तों आनिम्प्लाइमेंट रेट्स छे साल के निचले इस्तर पर आ गया है यह कितने परसेंट हो गया थ्री पॉइंट टू परसेंट हो गया है दोस्तों यूज गारी की दर कितनी हो गई है थ्री पॉइंट टू परसेंट हो गई है यह दोस्तों रिपोर्ट नेश्टल सेंपल सर्वे ऑफिस देती है ठीक है बात समझ में आ रही है किस कंपणी ने अच्छा इसको पढ़ दीजेगा जरूर इसको पढ़िएगा इस पूरे पेज को आपको कुछ और भी जानकारिया और अच्छी जानकारिया आपको मिलेंगे जैसे श्रमबल भागेदारी दर्ग जैसे कि यहां पर देखो लेबर फोस्ट पार्टिसिपेशन रेट 57.9 परसेंट हो गया है ठीक है ओके पिछले बार जो है 4.1 परसेंट अनिम्प्लाइमेंट रेट था भी 3.2 परसेंट हो गया है ठीक है किस यहां पर एक और स्टेडिक जी के कि अप्रेल 2017 में लॉंच किया गया था कि किस कंपनी ने हाली में विकरम वन राकेट पर सेटलाइट लॉंच करने के लिए फ्रांस की दो कि स्पेस कंपनी प्रो मेथी ऑर्थ ग्याव किया किया हुआ तो इस्काइड एओ है दोस्तों जो विकरम को लॉंच कर रहा है इसने दोस्तों फ्रांस की स्पेस फंप्रो मेथी और कॉने ..... सेट के साथ टाइप किया है ठीक है बात सबज में आ रही है तो प्रोमेथी के साथ इसकाई रूट का टाइप यहां पे आप देख भी पा रहे है इधर विक्रम एस रॉकेट को भी आप देख पा रहे हैं इधर आप भारत नागा डाका को देख रहे हैं इधर पवन चंदाना को देख रहे हैं और इधर जो है आप प्रोमेथी कंपनी के ओलीवर पिप्सिज को देख रहे हैं ठीक है यह विक्रम एवन रॉकेट है दोस्तों लेकिन भारत का जो पहला प्राइवेट S था, विक्रम 1 नहीं था, वो विक्रम S था, ओके, विक्रम S मतलब सारा भाई दोस्तों, उस क्रिकेटर का नाम बते, जिसे हाली में मेरी लिबोन क्रिकेट क्लब की वर्र क्रिकेट कमीटी के नए अद्यक्ष के रूप में अपट किया गया है, तो दोस्तों, कुमार संग अकारा जी को अपट किया गया, जो बहुत बड़े कीपर भी रहे, कैप्टन भी रहे हैं बहुत बढ़या बैट्समेन भी रहे हैं कुमार संकारा जी मेरे लिबोन क्रिकेट क्लब में यह हैड बनने वाले फर्स्ट एशियन विप्ती थे कोरोना के समय में यह दो बार रह गए थे हैड फिर हट गए थे और फिर से इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा होगा फिर से बनाया जा रहा है मेरे लिबोन क्रिकेट क्लब के इतिहास 200 से साल से भी ज्यादा पुराना है क्रिकेट की सुरुआत इंगलेंड से ही मानी जाती है तो दोस्तो यह है कुमार संकारा जो शीलंका के कैप्टन रह चुके हैं और कीपर भी थे बहुत अच्छे और इंडिया में राजस्थान रॉयल्स के हेड कोच हैं राजस्थान रॉयल्स के हेड कोच हैं पहले नॉन ब्रिटिस दोस्तों यह अध्यक्ष बने थे दोस्तों अक्टूबर में महराष्ट के उपमक मंत्री कौन है जिन्हें पूरे डिष्टिक सेंटर कोपरेटिव बैंक के डिरेक्टर की पोश्ट से स्तीफा दे दिया है तो दोस्तों यहां पर अजीद पवार जी क्य महराष्ट के बन गये तो वह पूरे डिष्टिक सेंटर कोपरेटिव बैंक के दोस्तों डिरेक्टर के पोश्ट से इन्हों ने इस्तीफा दे दिया है 32 साल से दोस्तों यह इसके डिरेक्टर थे ठीक है बात समझ में आ रही है 1991 से ही दोस्तों यह थे दोस्तों SBI mutual fund हर company में investment करती है और 10% से उपर तो कर नहीं सकती वहना मालिक का दर्जा मिल जाएगा तो 9.99% जो maximum non-promoter shareholding ले सकती थी वह ले रही है इसके लिए आर्बेन उसको अप्रूवल दे दिया किस बैंक में ले रही है तो करनाटका बैंक में करनाटका बैंक के हेड कौन है यह कौन बताएगा करनाटका बैंक के हेड कौन है करनाटका बैंक के हेड दोस्तों महाबलेश्वर MS थे फिर सेखर राओ बने थे कौन बने थे फिर सेखर राओ बने थे ओके अब कौन है करनाटका बैंक के हेड दोस्तों प्रशिद भारती सं संस्कृत विद्वान ब्रह्मर्शी संस्कृत महाविद्याले नाडियाड गुजरात के संस्थापक पदमश्री पुरुषकार विजेता डॉक्टर दहया भाई करुणा संकर सास्त्री का निधन हो गया उन्हें साहित वह सिक्षा के छेत्र में पदमश्री पुरुषकार किस सेवर्स प्राप्त हुआ तो 2016 में प्राप्त हुआ है ठीक है तो दोस्तों कभी जब इनको अवार्ड मिल रहा था एक मैं वीडियो देख रहा था कोई किसी संस्कृत के विद्वान कहीं था कि आप संस्कृत की सेवा कर रहे हो इसलिए आपको यह आवार्ड दिया जा रहा ह है तो दोस्तों उन्होंने कहा कि भारत सरकार को एक चिठी दुबारा लिखो उन्होंने कहा कि मैंने संस्कृत की कोई सेवा नहीं की है बल्कि मास संस्कृत ने हमारी सेवा की है मतलब हमने जो है कि मासंस्कृत की सेवा की है संस्कृत ने हमारी सेवा नहीं की है ठीक है तो ह हमने मा संस्कृत की जो है सेवा करी है मा संस्कृत ने हमारे उपकार किया है कि हमें इसलिए चुना है तो अच्छी बात उनकी लगी तो दोस्तों 2016 में जो है इन्हें जो है यह अवार्ड मिला है पदमश्री का और अब इनका नुधन हो गया ठीक है किस राज्य सरकार ने हाली में दोस्तों पॉरेश्ट कंजर्वेशन इस्कीम बेजड एक कम्यूनिटी इस्कीम लाँच करी है जिसका नाम है वन मित्र योजना यह किस राज्य ने लाँच करी है तो यह हिमाचल प्रदेश ने लाँच करी है सुखविंदर सिंग सुखु जी दोस्तों यहां के चीफ मिनिश्टर है वन मित्र इन्होंने लाँच किया है हिमाचल प्रदेश फार्मा के लिए जाना जाता है नंबर वन पे है ठीक है स्नो लेपर्ड के लिए भी जाना जाता है हिमाचल प्रदेश के मनाली से लेके लाहौल इस्पिती तक भारत की सबसे उची 10,000 फिट की उचाई पर नेशनल हाइवे टनल भी है दोस्तों ये भी याद रखेंगे क्लियर लाइक करते चलना हरी हर सर्मा बिल्कुल सही है करनाटका बैंक के हरी हर शर्मा है इंडिया इस्पेस कॉंक्लेव दोस्तों ये जो है आपका नई दिल्ली में हो रहा है इंडियान इस्पेस कॉंक्लेव मानिक्षा सेंटर में दिल्ली में हो रहा है देखिए इन स्पेस जो एहंदाबाद में है जिसके हेड़ पवन गोईन का है वह इसे को होश्ट कर रही इसका सेकेंड एडिशन है यह भी याद रखिएगा ठीक थीम क्या है भू मंडल से ब्रहम्हांड तक भूमंडल से ब्रहम्हांड तक दोस्तों क्या है इसकी थीम है ओके दोस्तो केंदरी स्वास्तो परिवार कल्यार मंत्री मंसुक मंडाविया ने हाली में कि शहर में नीम हंस में नई सुविधाओ का उद्गाटन किया दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता रहा है नीम हंस कहा पर है नेशनल इस्ट्यूट ऑफींटल हिल्ट तैंद नीऊरो साइंसेंस कहा पर है कभी योजना कहा पर दोस्तों Robin उथप्प इस जो है mental health कभी योजना के ब्रैंड मैजडर बनाए गए थे रॉबिन उथप्पा क्रिकेटर थे ओके क्लियर है तो दोस्तों यहां पे mental health awareness वाले डे के दिन बैंगलूरू में दोस्तों जो है नई सुविधाओं का उद्गाटन के नीम हंस कहां पर है यह एक्जाम में आ सकते mental health related institute है दोस्तों जिसका उद्गाटन पिछले बार मोदी जी ने ही किया था जब वहां पर बीजेपी की गवर्मेंट थी तब करनाटक FDI में टॉप हुआ करता था अब महाराष्ट में गवर्मेंट योजना करनाटक brain health initiative शुरू किया गया था जिसके दोस्तों ब्रैंड अमबेजडर थे रॉबिन उथप्पा और टेली मानस के तुरू दोस्तों बहुत सारे लोगों ने अपने OPD ली है कंसल्टेशन ली है यह जो है इस योजना की बहुत बड़ी जो है कामियाबी है 31 विश्वमानसिक स्वास्त दिवस दोस्तों यह 10 अक्टूबर को मनाया जाता है किस दिन मना जाता है 10 अक्टूबर को मनाया जाता है मानस का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों mental health assistance and network across state यह इसकी दोस्तों इसका फुल फॉर्म है ठीक है 13 अक्टूबर को दुनिया भर में मनाये गए वर्ल्ड एक डे 27 वर्ल्ड एक डे की थीम क्या थी तो यह एक फॉर आल नेचर्स परफेक्ट पैकेज नेचर्स परफेक्ट पैकेज संडे हो या मंडे रोज खाओ अंडे ठीक है तो यह दोस्तों जो है बहुत इंपॉर्टेंट फूड है कि आपके सारी चीजे प्रोटीन विट्रामीन मिनरल्स सारी चीजों से लैस है तो यह जीज दोस्तों 1996 में विएना और श्ट्रिया में यह कॉंफरेंस हुआ था विएना जो है वो वर्ल्ड लाइवेबल सीटी है विएना में ओपेक का हेड़क्वाटर है और विएना में ही इंटरनेशनल एटॉमिक एनरजी एजनसी का भी हेड़क्वाटर है निमलीकित में से किस मंत्राले ने बच्चों में कूपोसर के मेनेजमेंट के लिए एक नया प्रोटोकॉल तयार किया है जिसे अक्टूबर में लॉंच किया गया डिया अम स्टेंड़ाइज प्रोटोकॉल फोल्मेटे और मॉलिटरिशन इंचिल्ड्रिन तो दोस्तों यह क development or very mental health ministry में दोस्तों आखिर इससे क्यों किया गया इसको करने के लिए क्यों किया गया दोस्तों क्योंकि वर्लड हंगर इंडेक्स में जो हमारी ranking है वह 111 रेंकिंग पहुंच गई 107 111 पे 125 देस में 111 पे उसमें चार पेरामिटर होते हैं एक होता है दोस्तों अंडर नौरिस्मेंट एक होता है चाइल्ड वेस्टिंग रेट एक होता है चाइल्ड स्टंटिंग रेट और एक होता है चाइल्ड मोर्टैलिटी रेट तो इसमें दोस्तों हम लोग की बुरी पोजीशन है इन चार कंपोनेंट्स मे सबसे बुरी position दुनिया में सबसे बुरी position हमारी child wasting rate में है बताइये कितने percent है कितने पर दोस्तो जो है child wasting rate है ये आपको बताना है clear है सुपोषिद भारत सशक्त भारत सुपोषिद भारत सशक्त भारत सुपोशित भारत सशक्त भारत दोस्तों याद रखेगा कुपोसर के लिए इस टैग लाइन का इस राष्टी का रिक्रम का भी आप लोग को ध्यान रखना है ठीक है बात समझ में आ रही है सक्षम आगमबाडी और मिन पोशन 2.0 यह सब भी दोस्तों इसी के लिए चलाई जा कि मेरे यहां पर कुछ कैजवल्टी हो गई जिसकी वैसे राद भर मैं महाश्रम्शान में था और अभी अंतिम संस्कार करके कि मैं सीधे आप लोगों के पास आ गया तो आप सोंगा मैं राद भर का जागा हूं आप लोग को मैंने सोचा करेंट अफेर पढ़ा दू जब मैं आ गया हूं तो पढ़ा दू क्योंकि फिर मैं सो गया तो कब उठूंगा पता नहीं तो इसलिए इंटर्व्यू की नहीं हो पाएगी लेकिन शाम को सारी क्लासेज होंगी ओके गुरुमंत्र बैच जिसमें मैं चार बजे बैंकिंग अवेर्नेस चेप्टर वाइस पढ़ा रहा हूं जो हर एक्जाम के लिए आपके इंपॉर्टेंट है चलेगी स्बी तक लेकिन हर एक्जाम के लोग देख स सकते हैं और 6 बजे जब आपका आई वीपेस खतम हो जाएगा चे नौंबर से चे बजे का स्लोट खाली हो जाएगा तो बैंकिंग करेंट अफेर भी सुरू हो जाएगा इसमें यानि कि दोस्तों इसमें आपको बैंकिंग अवेर्नेस भी चैप्टर वाइज बेसिक अपड जिसमें जनरल अवेर्नेस है बैंकिंग अवेर्नेस है इकनॉमी भी है इसलिए उन सभी चीजों को मैं पढ़ाऊंगा बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा 50 questions 60 marks के हैं तो स्टेटिक जीके भी होंगे बहुत डिटेल में basic रूप से चलेंगे क्योंकि प्रॉपर टाइम है मेर लेंगे का आपका बेस इतना मजबूत कर देंगे कि आप लोग इस बार SBI का चार इंक्रिमेंट वाली नौकरी लोगे चार इंक्रिमेंट वाली नौकरी लेंगे आई बीपेस में जो आपकी सेलरी होती है उसमें चार इंक्रिमेंट जो लगते हो SBI की फर्स्ट सेलरी होती ह तो दोस्तो गुरुमंत्र बैच लॉंच हो चुका है बैंकिंग महापैक उन लोगों के लिए है जो लोग अलग अलग बैच मेरे जो है बार-बार लेंगे तो उनको महंगा पड़ जाएगा क्योंकि वो कह रहे हैं कि सर मैं तो आपके हर बैच लूँगा हर बैच मुझे लेन पता नहीं क्या आप डिसकसन करें तो इसलिए उनके लिए महापैक है अगले 12 मंत तक 12 महिने तक यानि अगले 12 महिने बाद तो तुम है अरार भी के एक्जाम हो चुके होंगे तो अगले साल के एक्जाम तक जो भी 10-20 बैच जो जितने भी 50 बैच जो भी आएंगे वो सब आपको इसमें मिल जाएंगे यह जो देंब बैंकिंग महापैक है सब्सक्रिप्शन दोस्तों इसकी वैलेडिटी ट्वेल मंत है 999 रूपीज में है यह है गुल दक्षिना बैच जो लोग दोस्तों आई वीपेस प्यों की तयारी कर रहे हैं और इतनी क्लासेज सारी क्लासे देखके जाएगा सबसे पहले वह क्लासे दिखेगा जिसमें आई वीपेस प्यों लिखा होगा और उसके बाद जो है बाकी सारी क्लासेज आपको देखनी है और रोज शाम को 6 बजे मैं कराता ही रहूंगा क्लासेज और आपकी वैल्लिव एडिशन और नॉलेज एडिशन क अब कुछ बोनस में चलना गुर्द अच्छेना बैच में अरवी में हाइस रटेम आपने किया क्लर्क में किया और अब आप प्यों में करोगी अच्छेना बैच को जो लोग प्यों की त्यारी कर रहे हैं वो लोग ले लेंगे वेबसाइट पर 1x2x की स्पीड से लेप सकते हैं PSR 10 code यूज करेंगे तो 10% का discount भी मिलेगा RRBPO interview batch भी है बहुत सारे batches हैं दोस्तों तो अगर आप अलग-अलग batches लेने से मुक्ति चाहते हैं तो आप महा pack भी ले सकते हैं ठीक है तो यह सारी चीजे आपको app पर मिल जाएगी website के भी link पर मिल जाएगी मैंने description में भी दिया है live chat में भी दिया है offline comment में भी डाल दूंगा okay thank you so much शुक्रिया धन्यवाद thank you bye bye take care love you all God bless you all have a nice day